देखिए, इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है ना, वो आपके चैप्टर वन रियल नंबर से है। क्वेश्चन को पढ़ते हैं और समझते हैं कि if two positive integers a and b are written as a equal to x cube y square and b equal to x y cube, where x y are prime numbers, then the result obtained by dividing the product of the positive integers by the LCM a b is. तो देखिए इसमें क्या बोल रहा है कि दो पॉजिटिव integers हैं ए और b, जिनको यहाँ पे लिखा हुआ है कि ए का वैल्यू है a equal to x cube y square और b का यहाँ पे वैल्यू है xy क्यूब। यहाँ पे xy जो है ना वो prime numbers हैं। prime numbers का मतलब होता है कि दोनों के बीच में जो कॉमन फैक्टर है ना वन है, यह नंबर इट सेल्फ है, इन दोनों के बीच में कोई और कॉमन फैक्टर नहीं है। तो उसके बाद पूछता है क्वेश्चन में कि अगर रिजल्ट जो मिलेगा हम लोगों को, कैसे रिजल्ट मिलेगा कि इनके जो प्रोडक्ट होंगे, ये जो a equal to x cube y square है और b equal to x y cube है, इनको जो हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो जो रिजल्ट यहाँ पे हमको मिलेगा उस रिजल्ट को हमको डिवाइड करना है ये दोनों जो पॉजिटिव integers हैं ना उनके LCM से, लीस्ट कॉमन मल्टीपल से। तो चलिए काफ़ी अच्छे से इसको हम लोग समझते हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन है ना आपके बुक में जो एचसीएफ और LCM वाला पार्ट है ना वहाँ से लिया गया है, और इस क्वेश्चन में बेसिकली एक फार्मूला को ही पूछा जा रहा है और इस टाइप के कई क्वेश्चन में पूछा जाता है। इस फार्मूला को काफ़ी अच्छे से आप लोग याद कर लीजिएगा, इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आता ही है। फार्मूला है कि for any two positive integers a and b, HCF a b into LCM a b equal to a into b. मान लीजिए दो पॉजिटिव integers हैं b, जैसे इस क्वेश्चन में बोल रहा है, तो उनका जो एचसीएफ और LCM का जो प्रोडक्ट होता है ना वो दोनों पॉजिटिव integers के प्रोडक्ट के बराबर होता है। सेम यही चीज़ इसमें पूछ रहा है। और इसमें क्या बोल रहा है कि दोनों को प्रोडक्ट कर देंगे ए और b को, ठीक है, और उसको हमको डिवाइड करना है LCM से। तो ध्यान दीजिएगा इस फार्मूला में ना अगर हम यहाँ पे LCM को डिवाइड करते हैं तो ये एचसीएफ मिलेगा। तो बेसिकली जो है ना इस क्वेश्चन में हमको एचसीएफ ही पूछ रहा है। देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है ना क्वेश्चन में उसको लिख लेंगे a equal to x cube y square और b equal to x y cube. सबसे पहले इन दोनों को प्रोडक्ट करेंगे तो a into b equal to होगा x cube y square into x y cube, ठीक है। इसमें जो फार्मूला यूज होगा वो है x का पावर m इंटू x का पावर n इक्वल टू क्या होता है x का पावर m प्लस एन, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे कोई भी पावर नहीं है तो वन का पावर है, तो x का पावर थ्री प्लस वन हो जाएगा और y का पावर टू प्लस थ्री हो जाएगा और इक्वल हो जाएगा x का पावर फोर और y का पावर फाइव। तो ये दोनों जो पॉजिटिव integers दिए हुए हैं ना उनको प्रोडक्ट करने पे हमको मिला x का पावर फोर और y का पावर फाइव। अब इनका LCM को हमको फाइंड आउट करना है, तो इसमें लिखेंगे LCM a b, और LCM a b को फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो a है ना इसको हम लोग प्राइम फैक्टराइज कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा x into x into x into y into y, ठीक है। उसके बाद हमको b को करना है, तो b इसमें हो जाएगा x into y into y into y. अब देखिए इन दोनों में जो कॉमन प्राइम फैक्टर है ना उसको हम लोग सर्कल कर लेंगे। तो इन दोनों में x कॉमन है और y भी कॉमन है और ये y भी कॉमन है, ठीक है। तो ये जो कॉमन प्राइम फैक्टर्स हैं ना, इनका जो प्रोडक्ट होता है वो एच सी एफ होता है। तो इसमें LCM पूछा है लेकिन हम लोग एच सी एफ भी निकाल लेते हैं, हो सकता है एग्जाम में ना आपको एच सी एफ पूछ दे। तो H C F A B equal to क्या होगा, x into y into y. तो इन दोनों का जो कॉमन होता है ना उसको एक ही बार हम लोग लेते हैं, जो कॉमन प्राइम फैक्टर होता है ना उसको एच सी एफ में हम लोग एक ही बार लेते हैं, और जो रिमेनिंग फैक्टर्स होते हैं ना उसको हम लोग इस एच सी एफ के साथ में ना LCM निकालने के लिए मल्टीप्लाई करते हैं, प्रोडक्ट करते हैं। अब इसका LCM कैसे निकलेगा हमको अच्छे से मालूम है कि LCM A B equal to A x y square हो गया, इनका प्रोडक्ट मल्टीप्लाइड बाई जो बच गया, जैसे कि x है, x है और ये y है, तो x into x into y, और इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा एक्स क्यूब वाई क्यूब, ठीक है ना। तो इसका LCM हमको क्या मिला, एक्स क्यूब वाई क्यूब। अब क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि जो प्रोडक्ट आप टू पॉजिटिव integers है ना उससे हमको डिवाइड करना है इस LCM को, मतलब a into b divided by LCM a b हमको क्वेश्चन में पूछा है। तो यहाँ पे देखिए ए इंटू बी का वैल्यू जो है ना वो x का पावर फोर वाई का पावर फाइव है, तो उसको यहाँ पे लिख लेते हैं x का पावर फोर और y का पावर फाइव। डिवाइड करेंगे इसको LCM ए बी से, जो कि x का पावर थ्री है y का पावर थ्री है। अब इसमें क्या फार्मूला लगेगा, x का power m divided by x का पावर एन इक्वल टू होगा x का पावर एम माइनस एन, ठीक है। अब इस फार्मूला को यूज करेंगे तो x का पावर फोर माइनस थ्री और y का पावर फाइव माइनस थ्री, तो ये हमको मिलेगा x का पावर वन हो जाएगा यहाँ पे और y का पावर टू हो जाएगा, जो कि इक्वल होगा एक्स वाई स्क्वायर के।
तो इसका आंसर होगा option B x y square.